आज की वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह हम hydroponic Cabbage यानी कि पत्ता गोभी ग्रो कर सकते हैं deep water culture system में। और यहाँ पर सबसे पहले सीड स्टार्ट करने के लिए मैंने लिया है ग्रोइंग मीडिया जो कि है cocopeat और प्रोपोगेशन ट्रे के एक हिस्से को काट के मैंने यहाँ पर जितने सेल्स की ज़रूरत है उसी हिसाब से काट लिया है। और अब हम cocopeat को प्रो ट्रे के अंदर फिल करेंगे, अच्छी तरह से भरेंगे। और Cabbage की जो क्रॉप होती है वो कूल टेम्परेचर्स प्रेफर करती है। तो Cabbage की क्रॉप का जो ड्यूरेशन होता है लगभग तीन महीने के आसपास का, अगर आपके एरिया में वो 10 डिग्री से लेकर 28 डिग्री के बीच में ही रहने वाला है तो ये बहुत ही अच्छा टाइम है Cabbage की क्रॉप ग्रो करने का। और सीड स्टार्ट करने के लिए जो cocopeat मैंने यहाँ पर ली है वो अच्छी तरह वॉश की हुई है, उसका जो टीडीएस है वो ढाई सौ पीपीएम से नीचे है। तो आप भी ध्यान रखिए कि जो cocopeat आप यूज़ करेंगे वो अच्छी तरह से वॉश्ड हो। अगर बफर्ड होगी तो और भी अच्छा है, पर वॉश्ड होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने cocopeat अच्छी तरह से प्रो ट्रे में फिल कर ली है और अब हम Cabbage के सीड्स इसके अंदर डालेंगे। तो मैं ये वाले सीड्स यहाँ पर Cabbage के यूज़ करने वाला हूँ और हम हर सेल में दो दो सीड्स डालेंगे। इन केस कोई जर्मिनेशन फेल हो जाती है तो उसको कवर करने के लिए। और गाइस जो मैंने cocopeat यहाँ यूज़ की है वो अच्छी तरह से गीली करके ही उसे यूज़ किया है। और वो मैंने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि एक बार जब मैं सीड डालने के बाद जो सबसे पहला पानी देना होता है वो मैं नहीं देना चाहता, इसलिए मैंने cocopeat पहले से ही गीली रखी है। अगर आप चाहते हो थोड़ी कम गीली cocopeat भी यूज़ कर सकते हैं और बाद में भी एक बार सीड्स डालने के बाद भी ट्रे को पानी दे सकते हैं। और हर सेल में सीड डालने के बाद हम थोड़े से cocopeat से सीड्स को कवर कर देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं दबाएंगे ताकि जर्मिनेशन ईजिली हो पाए। तो मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से सीड्स को कवर कर दिया है cocopeat से और अब हम वेट करेंगे सीड्स जर्मिनेट होने का। तो गाइज़ अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट हर सेल में जर्मिनेशन हो चुकी है। एक या दो सेल्स ही रह गए जिनमें जर्मिनेशन होनी बाकी है। आप देख सकते हैं हर सेल में से दो सीड्स जर्मिनेट हुए हैं ऑलमोस्ट। तो थोड़ा सा और वेट करेंगे ताकि कंप्लीट जर्मिनेशन हो सके। आज के अपडेट में आप देख सकते हैं कि हर सेल में आपको एक सीडलिंग दिख रही है Cabbage की। आ, सिर्फ एक ही सेल है जहाँ पे सीड जर्मिनेट नहीं हुआ, सभी सेल्स में बाकी दो दो सीड जर्मिनेट हुए थे और मैंने एक सीडलिंग निकाल दी हर सेल से, जो मुझे सबसे हेल्दी सीडलिंग लगी वो मैंने यहाँ पे रहने दी है। और आज हम इनको फीड करेंगे Nutrient Solution से। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने Nutrient Solution ले लिया है। मैं बॉटम फीडिंग ही करता हूँ, यानी कि ऊपर से पानी नहीं देता हूँ। और ये आप देख सकते हैं जो सॉल्यूशन का टीडीएस है वो 290 पीपीएम के आसपास है। तो यहीं से मैं स्टार्ट करूँगा। और क्योंकि मुझे जो फर्स्ट ट्रू लीफ है यानी कि थर्ड लीफ है सीडलिंग का, वो विजिबल होना स्टार्ट हो गया है, तो इसलिए मैं यहाँ से जो फीडिंग है वो स्टार्ट कर रहा हूँ, यानी कि Nutrient Solution इन सीडलिंग्स को देना स्टार्ट कर सकता हूँ। और गाइस जब भी आप बीज बोते हैं किसी भी कंटेनर में या प्रो ट्रे में, तो जैसी आपको जर्मिनेशन स्टार्ट होनी दिखती है, दिखाई पड़ता है कि जो सीड्स हैं वो जर्मिनेट होना स्टार्ट हो गए हैं, उसी वक्त आप अपने कंटेनर या प्रो ट्रे को फुल सनलाइट में रख दीजिए। क्योंकि अगर नहीं रखेंगे तो जो सीडलिंग्स है वो लगी हो जाएंगी, वो बेकार हो जाती है, लंबी हो जाती हैं। इसलिए जर्मिनेशन का पहला साइन दिखते ही आप कंटेनर को फुल सनलाइट में रख दीजिए।
तो अब हमारा जो फर्स्ट ट्रू लीफ है वो साइज़ में थोड़ा बड़ा हो गया है और आज मुझे इन सीडलिंग्स को फीड करना है तो मैं आज टीडीएस बढ़ाऊंगा, थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दूंगा। लास्ट टाइम मैंने 290 के आसपास टीडीएस रखा था, अब थोड़ा सा बढ़ाकर मैं साढ़े तीन सौ के आसपास कर दूंगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं Nutrient Solution मैंने ऑलरेडी लिया हुआ है और इसका टीडीएस अगर हम चेक करेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि साढ़े तीन सौ पीपीएम के आसपास है। और गाइस जो पीएच रहेगा Nutrient Solution का कभी भी वो 5.5 और 6.5 के बीच में ही रहेगा, इसलिए बार बार मैं पीएच रिपीट नहीं करता हूँ क्योंकि उसकी जो रेंज है वो फिक्स है। गाइस आज आप देख सकते हैं कि जो सेकंड ट्रू लीफ है वो भी साइज़ में थोड़ा बड़ा हो गया है और अब मैं दोबारा से जो टीडीएस है वो बढ़ाऊंगा Nutrient Solution का क्योंकि मुझे इन्हें फीड करना है। तो अब जो टीडीएस मैं रखूँगा वो लगभग 400 से 410 पीपीएम के बीच रखूँगा और जब तक मैं इन सीडलिंग्स को ट्रांसप्लांट नहीं कर देता मैं इसी टीडीएस के आसपास का Nutrient Solution ही अपनी सीडलिंग्स को फीड करता रहूँगा। तो गाइस आज वो वक्त आ गया है कि हम अपनी सीडलिंग्स को ट्रांसप्लांट कर सकते हैं Deep Water Culture system में और आप देख सकते हैं कि सीडलिंग्स अच्छी तरह से अब बड़ी हो गई हैं। और ट्रांसप्लांट करने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ मटेरियल लिया है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास है नेट कप जो कि तीन इंच का मैंने यहाँ पर लिया है और इसके अलावा मेरे पास कुछ क्ले बॉल्स हैं जो कि प्लांट को सपोर्ट करने के लिए यूज़ की जाती हैं। ये आप देख सकते हैं क्ले बॉल्स हैं और ये अच्छी तरह वॉश्ड हैं और इनको पीएच बैलेंस करा गया है जितना हो सकता है। और आगे बढ़ने से पहले एक बार हम देख लेते हैं कि जो हमारा dwc यानी कि Deep Water Culture system है उसमें क्या-क्या हमने किया है। तो आप देख सकते हैं ये एक ऑर्डिनरी बकेट है जिसमें मैंने आरओ का पानी भरा हुआ है और आप देख सकते हैं इसमें एयर स्टोन लगा हुआ है जो कि बबल्स क्रिएट कर रहा है, जो कि Nutrient Solution को ऑक्सीजनेट करेगा, यानी कि ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा। ये आप देख सकते हैं ये एयर स्टोन है, आपको किसी भी एक्वेरियम की शॉप पर मिल जाएगा और इस तरह से बबल्स क्रिएट करता है। और ये कनेक्टेड है एक एयर पाइप से, ये आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट पाइप है जिसके थ्रू एयर पंप होती है, एयर पंप पंप करता है एयर को और उसके थ्रू ये एयर स्टोन तक पहुंचती है। तो इस तरह से आप ये इंस्टॉल कर सकते हैं अपने Nutrient Solution में dwc system में। और इसके अलावा आप ये देख सकते हैं ये एयर पंप है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ और जो ट्रांसपेरेंट पाइप थी जो कनेक्टेड थी एयर स्टोन से वो यहाँ पर एक एंड से कनेक्टेड है। इसके दो एंड्स हैं, इन दोनों एंड्स को मैं कनेक्ट करूँगा बाद में। एक एंड अभी फ़िलहाल कनेक्टेड है तो मैं आपको शो कर पा रहा हूँ। तो ये ट्रांसपेरेंट पाइप है जो कनेक्टेड है एयर स्टोन से। तो अब हम ऐड करेंगे न्यूट्रिएंट्स आरओ के पानी में और सबसे पहले आरओ के पानी का टीडीएस जो है आप देख सकते हैं 60 पीपीएम के आसपास है। और यहाँ पर मैंने स्टॉक सॉल्यूशन बनाया हुआ है न्यूट्रिएंट्स का, जिसकी हेल्प से मुझे जितना भी टीडीएस चाहिए Nutrient Solution का वो मैं उतना स्टॉक सॉल्यूशन यूज़ करके डाइल्यूटेड Nutrient Solution बना सकता हूँ। तो गाइज़ अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं स्टॉक सॉल्यूशन बनाने में कि आप चाहते हैं कि जाने किस तरह बन सकता है, किस तरह आप बार बार Nutrient Solution बनाने से बच सकते हैं, और इसकी पूरी आपको जानकारी चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप अपनी स्क्रीन पे अलग अलग एवेन्यूज़ की डिटेल्स देख सकते हैं जहां पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और सीख सकते हैं किस तरह आप अपने प्लांट्स को बेस्ट न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर सकते हैं। अपनी मर्जी से कोई भी न्यूट्रिएंट्स कम या ज़्यादा कर सकते हैं, सभी डिटेल्स आपको दी जाएगी। तो गाइज़ मुझे जितना भी Nutrient Solution चाहिए था, स्टॉक सोल्यूशन मैंने ले लिया है। और अब हम एक बार टीडीएस चेक करेंगे अपने डाइल्यूटेड Nutrient Solution का, जो कि आप देख सकते हैं कि 550 ppm के आसपास है। और जो पीएच है हमारे Nutrient Solution का वो साढ़े पाँच और साढ़े छः के बीच में ही रहेगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ट्रांसप्लांट करने के लिए सबसे पहले हम कोई भी सीडलिंग निकाल लेंगे अपनी प्रो ट्रे से या जिस भी कंटेनर में हमने सीडलिंग्स रेडी की हैं वहाँ से। और जो cocopeat है, हमारी जो सीडलिंग के रूट्स जो cocopeat में एंटेंगल्ड है उनको हम अच्छी तरह से क्लीन करेंगे। सबसे पहले हम ऐसे ही हाथ से कोशिश करेंगे कि जितनी cocopeat निकल सकती है निकल जाए। उसके बाद थोड़ा सा पानी यूज़ करके हम जो रूट्स हैं उनको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे ताकि मैक्सिमम cocopeat जो है वो रूट से हट जाए और को सीडलिंग जितनी साफ़ हो सके वो हो जाए। और फिर बहुत ही ध्यान से रूट्स को बिना डैमेज किए हमें जो रूट्स है वो नेट पॉट के बॉटम से निकालनी है। कुछ इस तरह आप देख सकते हैं जो रूट्स हैं वो नेट पॉट के बॉटम से निकालनी है और, और फिर नेट पॉट्स में हम जो क्ले बॉल्स हैं उनको डाल देंगे ताकि जो सीडलिंग है उसको सपोर्ट मिल सके, वो गिरे नहीं। तो इस तरह से हम जो सीडलिंग है वो नेट पॉट में ट्रांसप्लांट कर देंगे। इसके बाद हमें नेट पॉट जो है वो अपने डीडब्ल्यू सिस्टम में डालना है। तो गाइस जो हमारा dwc system है उसमें Nutrient Solution हम ऑलरेडी ही तैयार कर चुके हैं, वो बिल्कुल रेडी है। और इस बकेट की जो लिड है ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने सेंटर में होल किया हुआ है जिसमें जो तीन इंच का नेट पॉट है वो फिट होगा। इसको होल करने के लिए कुछ टूल्स अवेलेबल हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ चेक कर सकते हैं आप। तो ये हमारा नेट पॉट है जिसमें से सीडलिंग की रूट्स हम आप देख सकते हैं बॉटम से आ रही है। तो कुछ इस तरह से हम सीडलिंग इस होल में डाल देंगे और अच्छी तरह से फिट कर देंगे। और यहाँ पर दो होल्स हैं जिसमें से एक में से तो आप देख रहे हैं कि जो एयर ट्यूब है वो जा रही है, दूसरा भी इसी पर्पज़ के लिए ही है पर अभी मैंने नहीं डाली है। और जो रूट है सीडलिंग की आप देख सकते हैं वो Nutrient Solution को टच कर रही है और Nutrient Solution का जो लेवल है वो नेट पॉट के बॉटम से नीचे ही है। नेट पॉट बिल्कुल भी टच नहीं हो रहा Nutrient Solution को। जो रूट्स हैं वो लगभग दो इंच के करीब, डेढ़ या दो इंच के करीब Nutrient Solution में रहेंगी और उसके अलावा जो बाकी है पार्ट नेट पॉट का वो Nutrient Solution को टच नहीं करेगा। तो ये आप देख सकते हैं, अगर मैं इसको एक बार बाहर निकालूँ तो क्लियरली देख सकते हैं आप जो रूट्स हैं सिर्फ वही सॉल्यूशन को टच कर रही हैं लगभग डेढ़ या दो इंच और बाकी रहेंगी एयर में। तो चलिए नेट पॉट को वापस डाल देते हैं सिस्टम में। और इसके अलावा अगर आप यहाँ देखेंगे तो मैंने बकेट को ब्लैक कलर के एक प्लास्टिक से कवर किया हुआ है और ये ऐसा इसलिए किया है कि ताकि जो लाइट है वो हमारी बकेट के अंदर ना जाए, Nutrient Solution पर ना पड़े, जिसकी वजह से जो एल्गी ग्रो हो सकती है उसे रोका जाए। तो ये सिर्फ इसीलिए है कि लाइट अंदर ना जाए और अनवांटेड प्रॉब्लम्स क्रिएट ना हो।
तो गाइज़ इसी तरह मैंने दूसरी बकेट भी यहाँ रेडी कर ली है। तो दो DWC system यहाँ ऑपरेट कर रहा हूँ मैं, आप देख सकते हैं, और दोनों में नेट पॉट्स डाले हुए हैं और दोनों में ही एयर स्टोन है और एरेशन चल रही है, ये आप क्लियरली यहाँ देख सकते हैं। तो आगे जो भी अपडेट गाइज मैं आपको दूंगा वो इन्हीं दोनों DWC system का दूंगा। तो गाइज आज के अपडेट में आप देख सकते हैं कि जो प्लांट्स हैं वो कुछ अच्छी ग्रोथ उन्होंने ली है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे लीव्स अब आ गए हैं। आप दोनों तरफ देख सकते हैं, दोनों सिस्टम में जो प्लांट्स हैं बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। और आज हम जो न्यूट्रिएंट सोल्यूशन है वो चेंज करेंगे और साथ ही जो टीडीएस है न्यूट्रिएंट सोल्यूशन का वो बढ़ाएंगे। और उससे पहले एक बार जो रूट्स हैं उन पे यहाँ नज़र डाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं जो रूट सिस्टम है वो भी ग्रो हो रहा है प्लांट्स के साथ साथ, क्लियरली आप देख सकते हैं यहाँ पर। और अगर हम दूसरे सिस्टम में देखेंगे तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं जो दूसरे प्लांट की जो रूट्स हैं वो देखिए वो उसमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, नए नए रूट्स निकल रही हैं। तो जितनी ज़्यादा रूट्स निकलेगी गाइस ग्रोथ उतनी अच्छी होती है। और जो हमारा न्यूट्रिएंट सोल्यूशन का टीडीएस है वो अब हम 700 ppm के आसपास रखेंगे, क्योंकि प्लांट्स अब बड़े हो रहे हैं, कुछ बड़े हुए हैं, तो हमें स्ट्रेंथ है जो न्यूट्रिएंट सोल्यूशन की वो बढ़ानी होगी। और जो पीएच है वो 5.5 और 6.5 के बीच में ही रहेगा। आज के अपडेट में गाइज आप देख सकते हैं कि जो प्लांट्स हैं वो और भी अच्छी तरह ग्रो कर चुके हैं और ये आप देख सकते हैं क्लियरली ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरह हो रही है। तो आज भी गाइज हम जो टीडीएस है हमारे न्यूट्रिएंट सोल्यूशन का वो बढ़ाएंगे। लास्ट टाइम हमने 700 के आसपास रखा था, तो अब जो टीडीएस है वो हम 950 के आसपास करेंगे, क्योंकि प्लांट्स अब बढ़ रहे हैं तो हमें टीडीएस बढ़ाने की ज़रूरत है। तो आप देख सकते हैं कि टीडीएस हमने यहाँ पे 950 के आसपास रखा है और पीएच 5.5 और 6.5 के बीच में रहेगा। सो गाइज आज के अपडेट में आप देख सकते हैं कि प्लांट्स बहुत ही तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं और काफ़ी सारे लीव्स इन्होंने डेवलप कर लिए हैं और आप देख सकते हैं जो ग्रोथ है बहुत ही ज़बरदस्त है। तो आज जो हम न्यूट्रिएंट सोल्यूशन चेंज करेंगे और जो टीडीएस बढ़ाएंगे वो फुल स्ट्रेंथ का होगा। लास्ट टाइम हमने 950 के आसपास टीडीएस रखा था, तो अब हम जो यहाँ पर टीडीएस देंगे वो फुल स्ट्रेंथ देंगे जब तक कि हमारी क्रॉप मैच्योर नहीं हो जाती। तो गाइस आप यहाँ देख सकते हैं जो न्यूट्रिएंट सोल्यूशन का टीडीएस है वो ग्यारह सौ या साढ़े ग्यारह सौ के आसपास ही रहेगा फुल स्ट्रेंथ, क्योंकि मैं आरओ का पानी का जो टीडीएस है मेरा वो काफ़ी लो रहता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपके आरओ का पानी या आप कौन से फर्टिलाइज़र यूज़ कर रहे हैं, उसके हिसाब से 1100 से 1300 के बीच में कहीं न्यूट्रिएंट सोल्यूशन आपको फुल स्ट्रेंथ का मिलेगा। तो गाइस आज हम करेंगे हार्वेस्टिंग। हमारी दोनों कैबेजेस रेडी हैं हार्वेस्ट करने के लिए। ये आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी अच्छा हेड फॉर्म हुआ है और काफ़ी कॉम्पैक्ट है, ये आप देख सकते हैं। दोनों हेड्स बहुत अच्छे हैं, हालांकि जो दूसरे प्लांट का हेड है वो थोड़ा सा छोटा है पहले प्लांट के मुकाबले, और बट दोनों रेडी हैं हार्वेस्टिंग के लिए। तो गाइज़ अगर आपका जो कैबेज का हेड है वो आपको काफ़ी हार्ड लग रहा है, सॉलिड लग रहा है, तो आप समझ लीजिए कि वो रेडी है हार्वेस्ट के लिए। लेकिन अगर आपको अभी भी वो सॉफ्ट लग रहा है, कुछ उसमें स्पेसिस है या वो प्रेस हो जाता है ईजिली, तो अभी आपको कुछ दिन और देने होंगे उसको रेडी होने के लिए। पर मेरे दोनों हेड यहाँ पे बिल्कुल रेडी हैं, हार्ड हैं, तो मैं इनको हार्वेस्ट कर लेता हूँ। तो चलिए हम एक एक करके इनको हार्वेस्ट करते हैं। तो गाइज़ ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दोनों हेड्स को हार्वेस्ट कर लिया है।
और बहुत ही बढ़िया हेड्स हैं ये, आप देख सकते हैं क्लियरली। और इसके बाद जो हमारे बचे हुए प्लांट्स हैं हम उनको एक बार देख लेते हैं जहाँ से हमने हेड काटा है। ये कुछ इस तरह से है। हालांकि यहाँ पर दोबारा कैबेजेस ग्रो हो सकती हैं छोटी-छोटी, बट, अ, मुझे नहीं चाहिए तो मैं इसको निकाल दूंगा। और ये आप रूट्स देख सकते हैं प्लांट्स की, काफ़ी अच्छा रूट सिस्टम यहाँ डेवलप हुआ हुआ है। हालांकि मेरा आइडिया है कि जो दूसरा प्लांट है उसका रूट सिस्टम छोटा होगा पहले प्लांट के मुकाबले, क्योंकि जो हेड है हमारे पहले प्लांट का वो काफ़ी बड़ा था सेकंड प्लांट के कंपेरेबल। आप ये देख सकते हैं जो रूट सिस्टम पहले प्लांट का है वो काफ़ी बड़ा है। तो जितना बड़ा रूट सिस्टम होगा तो जो हमारा जो फ्रूट प्रोडक्शन होती है वो डेफिनेटली अफेक्ट होती है रूट मास से। तो गाइज़ आप ये देख सकते हैं। और एक बार मैं ये प्लांट्स रिमूव करके भी आपको दिखा देता हूँ कि जो इनकी रूट्स है किस तरह वो आप देख सकते हैं किस तरह दिखती हैं। तो ये हेड्स आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया। और इसके अलावा हम इसको प्लांट्स को निकालेंगे। तो गाइज़ मेरे पास एक क्वेश्चन ये भी आता है कि इसका पानी या न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन कितने टाइम में चेंज करना होता है। तो गाइज़ आप इसका जो न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन है वो लगभग दस दिन के आसपास चेंज कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में ठंड है ज़्यादा तो आप 10 से 15 दिन में चेंज कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा वार्म क्लाइमेट है तो 10 दिन तक आप इसको ज़रूर चेंज कर लीजिए। तो गाइज़ आप ये देख सकते हैं रूट मासेस दोनों प्लांट्स का। तो इस तरह गाइज़ आप प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं dwc system में। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपके कुछ क्वेश्चन है तो आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।